हेलो जी, क्या हाल है? क्या आपको भी चाहिए Lamborghini Urus?
जो ये छे जो ये छे।
बस आपका थोड़ा सा बजट कम है, राइट? तो आप सभी बेफिक्र हो जाइए, क्योंकि टाटा की ऑलमोस्ट सेम Lamborghini Urus जैसी लुक वाली कार लॉन्चिंग टाइमलाइन कंफर्म हो गई है। बहुत जबरदस्त होने वाली है ये कार। इससे रिलेटेड सारी चीजें डीप में जानेंगे, तो वीडियो के एंड तक जरूर बने रहिएगा।
अबे जल्दी बोल कल।
Tata Motors electric car segment में इंडियन मार्केट के अंदर टॉप प्लेयर है, ये बात तो शायद आप सभी जानते होंगे। काफी टाइम से Tata Curvv ev के लॉन्चिंग का लोगों को काफी बेसब्री से इंतजार था और अब फाइनली Curvv ev बहुत जल्द लॉन्च होने वाली है। इसके बाद Curvv ev का पेट्रोल वर्जन भी लॉन्च किया जाएगा। सबसे पहले मैं आपको कार के एक्सटीरियर से गो थ्रू करवा देता हूँ। Tata Curvv ev में आपको मॉडर्न डिजाइन देखने को मिलेगा। इसके फ्रंट में स्लिम और स्टाइलिश एलईडी बार और डीआरएल मिलेंगे। Curvv ev में स्प्लिट एलईडी हेडलैम्प बम्पर में प्लेस होंगे। इस कार में आपको फ्लश टाइप डोर्स हैंडल्स देखने को मिलेंगे। इसमें स्लोपिंग कूपे जैसी रूफ लाइन एलईडी बार जैसे टेल लाइट, बैक पोर्शन में टाटा लोगो के साथ LED bar, dual tone alloy wheel के साथ साथ कई और भी खास बातें होंगी। अब जानते हैं
यार मैं इतना सुंदर क्यों हूँ?
हम कार के अंदर के बारे में। इस गाड़ी में 10.25 inch digital driver display, 12.3 inch touch screen infotainment system, touch screen climate control panel, ventilated front seats और पैनोरामिक ग्लास रूफ जैसे फीचर्स दिए जाएंगे। Tata Curvv में इजीली पांच लोग कहीं भी घूमने जा सकते हैं बड़े ही मजे के साथ, क्योंकि ये आपको ऑफर करती है फाइव सीटर कॉन्फ़िगरेशन में। बात करते हैं अब Tata Curvv ev के बैटरी पैकअप और रेंज की। Tata Curvv ev को टाटा के जनरेशन टू प्लेटफॉर्म पर रेडी किया गया है। एक्सपेक्टेड है कि Curvv 500 किलोमीटर तक की रेंज ऑफर करेगी। इसकी बैटरी और इलेक्ट्रिक मोटर से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन फिलहाल अभी डीप में सामने नहीं आई है। वो जैसे ही अगर सामने आएगी तो मैं आपको और भी ज्यादा क्लियर कर दूंगा उससे रिलेटेड। बात करें मेजर चीज की, सेफ्टी के बारे में, इसमें छह एयरबैग्स आपको मिल जाएंगे। 360 डिग्री कैमरा के साथ साथ ADAS advance driver assist system जिसे हम बोलते हैं, ऑटोनोमस इमरजेंसी ब्रेकिंग और अडेप्टिव क्रूज कंट्रोल दिए जाएंगे। ये कार आपको इंडियन मार्केट में एक्सपेक्टेड 16 जुलाई तक देखने को मिल जाएगी और इसका एक्स शोरूम प्राइस अप्रोक्सीमेटली 18 से 20 लाख रुपए ऑन रोड रहेगा। कंपटीशन देखा जाए अगर इस कार का तो M G Z S E V और Hyundai Kona इलेक्ट्रिक से रहेगा। तो यही इन्फॉर्मेशन है अभी के लिए all new Tata Curvv EV के बारे में। I hope आपको ये चीप Lambo Urus जरूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना नहीं भूलना है और अगर आप इस वाली लैम्बो को लेने का मन बना रहे हैं तो वो भी मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। आपके क्या ओपिनियन है मुझे वो भी बताइएगा। मिलेंगे दोस्तों बहुत जल्द एक और नई वीडियो में आपके साथ, तब तक के लिए शबा खैर।